आपने कांतारा फिल्म देखी होगी। इस फिल्म ने सिनेमा घरों में काफ़ी पैसे कमाए और फिल्म सुपर डुपर हिट रही। मैं अचानक अपने चैनल में इस फिल्म की बात क्यों कर रहा हूँ, ये सोच रहे होंगे आप। इस फिल्म को बात करने का मकसद यह है कि इस फिल्म में भी jungle के देवता के बारे में दिखाया गया। कर्नाटक के जंगलों में इस देवता की बहुत मान्यता थी। यह फिल्म बस्तर आदिवासियों की परंपरा के साथ खूब मेल खाती है। हमारा बस्तर भी अपनी अनोखी परंपरा और संस्कृति के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। यहाँ के आदिवासियों के रीति रिवाज, रहन सहन, पूजा पाठ सबसे अलग हैं, इसीलिए बस्तर को अद्भुत बस्तर भी कहा जाता है। आज हम अपने चैनल में ऐसे ही आदिवासियों की एक अद्भुत देवी देवताओं से जुड़ी कहानी बताने जा रहे हैं, जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। नमस्कार, मैं गुप्तेश्वर जोशी और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल The Bastar Post. अगर आपका किसी व्यक्ति के साथ कोई विवाद होता है, या वो ज़मीन का विवाद हो या किसी भी प्रकार का विवाद हो, तो आप न्याय के लिए किसके पास जाएंगे? आपका जवाब होगा कलेक्टर, एसडीएम, तहसीलदार, वकील, जज या फिर कोई प्रशासनिक अधिकारी। लेकिन बस्तर में ये कहानी बिल्कुल अलग है। यहाँ पर जब आदिवासियों के साथ कोई भी विवाद होता है, या तो वो ज़मीन का विवाद हो या किसी भी तरह का विवाद हो, तो उसका न्याय करने के लिए आते हैं यहाँ के Bastar ke Devi Devta। Bastar ke Devi Devta यहाँ पर जज की भूमिका निभाते हैं और वो आदिवासियों को उनके विवादों का निपटारा करते हैं और उनको न्याय दिलाते हैं। वैसे तो बस्तर में बहुत सारे आदिवासी देवी देवताएं हैं जिनका अलग-अलग महत्व है। तो हम इस वक्त हैं बीजापुर जिला मुख्यालय में और मैं आपको एक पत्थर दिखाना चाहता हूं। और ये पत्थर है, ये पत्थर आप देख सकते हैं। इस पत्थर को आप मामूली पत्थर समझने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि इस पत्थर को आदिवासियों के देवताओं ने सदियों पहले गाड़ा और यही पत्थर है जो गांव की सरहद या सीमा को तय करते हैं। तो ये सदियों पहले गड़ा हुआ पत्थर आज 2023 में चर्चा का विषय बना हुआ है। और चर्चा का विषय क्यों बना हुआ है, इसके पीछे की कहानी हम आपको आज बताने जा रहे हैं। बस्तर में यूं तो आदिवासियों के कई देवी देवताएं हैं और कई तरह की इनकी मान्यताएं हैं, लेकिन आज हम बस्तर संभाग के आदिवासियों के देवी देवताओं के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो आदिवासियों के देवी देवता हैं बीजापुर में गुज्जा देव और चिकटराज देव। तो पहले जान लेते हैं कौन है गुज्जा देव। गुज्जा देव यहाँ पर आदिवासियों के मुख्य देव हैं। इनका पद यहाँ पे तहसीलदार के समान है। वहीं चिकटराज देव यहाँ के आदिवासियों के देवताओं में इनका पद कलेक्टर के समान है। तो जानते हैं कि कैसे बनाए जाते हैं गुज्जा देव और चिकटराज देव। आदिवासी सबसे पहले गायता, पुजारी, पेरमा के साथ पहाड़ों पर जाते हैं। वहां पर विधि विधान के साथ सबसे शुद्ध बांस या लकड़ी को छांटते हैं। फिर उस बांस या लकड़ी को खोदा जाता है। फिर लकड़ी को झरने के शुद्ध पानी से धोया जाता है। फिर प्रेमा पुजारी द्वारा इस बांस या लकड़ी को बड़ी ही सावधानी और सम्मान से काटा जाता है। उसके बाद इन पर शुद्ध कपड़ा लाकर ढक दिया जाता है। उसके बाद इसमें हल्दी, और घी से इसकी सेकाई की जाती है। फिर साजा पेड़ का अंगार बनाया जाता है। फिर देवी देवताओं को वस्त्र पहनाए जाते हैं और बड़े ही सम्मान पूर्वक के साथ आदिवासी बड़े ही विधि विधान के साथ अपनी देवताओं की स्थापना करते हैं। तो कहानी ऐसी है कि तुमनार के आदिवासी और बीजापुर के आदिवासी अपने गांवों की सीमा या सरहद को लेकर विवाद करने लगे। बीजापुर के आदिवासियों ने तुमनार के आदिवासियों के ऊपर आरोप लगाया कि तुमनार के जो आदिवासी हैं वो बीजापुर के सरहद सीमा पर अतिक्रमण करने लगे हैं। तो इसका जब बीजापुर के आदिवासियों ने विरोध किया तो मामला बहुत आगे बढ़ा। मामला इतना आगे बढ़ गया कि दोनों गांवों के आदिवासियों ने राजस्व के अधिकारी कर्मचारियों को बुलाया। जब राजस्व के अधिकारी कर्मचारी दोनों आए तो उन्होंने भी दोनों गांव वालों को समझाया, लेकिन गांव वाले मानने को तैयार नहीं थे। तो हुआ ये कि दोनों गांवों के आदिवासियों ने अपने देवताओं के सामने इसका फैसला करने की बात कही तो दोनों गांव वाले मान गए। तो इसके बाद फिर प्रकट हुए गुज्जा देव और चिकटराज देव। गुज्जा देव और चिकटराज देव के बारे में हम आपको पहले भी कहानी बता चुके हैं इसी वीडियो पे। चिकटराज देव और गुज्जा देव जब सभी आदिवासियों के बीच में आकर बैठे तो सभी आदिवासियों के सर उनकी इज्जत में झुक गए और गुज्जा देव और चिकटराज देव की आत्माओं ने आदिवासियों के शरीर में प्रवेश किया। शरीर में प्रवेश करते ही साथ आदिवासी गांव वालों को उन्हीं पत्थरों पर लेकर गए जहां पर सदियों पहले इस पत्थर को आदिवासियों के देवी देवताओं ने गाड़ा था। इस घटना को देखकर राजस्व विभाग के अधिकारी कर्मचारी और आदिवासी जो अपने न्याय के लिए आए थे वो भी आश्चर्यचकित रह गए, क्योंकि ये पत्थर कब गाड़ा, किसने गाड़ा, इस पत्थर के बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं थी।
ये आदिवासी बहुमूल्य क्षेत्र है। ये नगर पालिका में जब सीमांकन का विवाद आया था आदिवासियों के बीच में, तो उस दौरान जब मामला जब नहीं सुलझ रहा था यहाँ के स्थानीय निवासियों के द्वारा, तो इन्होंने आदिवासियों ने एक अपने जो आराध्य देव है गुज्जा देव, जो आदिवासी का जो प्रमुख देव देवता मानते हैं, उनके माध्यम से करवाया। लेकिन उस दौरान एक घटना मेरे सामने ही, प्रत्यक्ष मेरे सामने ही घटा। मैं भी बड़ा अचंभा रहा। जब सीमांकन हो रहा था दोनों गाँव के बीच में, दो गाँव वाले थे और नगर के चारों दिशा में जब सीमांकन जब होना लग गया तो मैं भी उनके पीछे पीछे गया हुआ था। तो एक ऐसे एक घटना था जहां एक नगर पालिका और नगर पंचायत इटपाले दोनों के बीच में एक सीमांकन को देखना था। उस दौरान क्या हुआ कि अभी के नए जनरेशन आया तो उनको भी सीमा नहीं मालूम था। जो वो देव के माध्यम से जो आए थे, जिनको देवी जो सवार होता है या देवता सवार होता है, वो सामने सामने चल रहे थे। जाते हुए ऐसे जगह गए तो जहाँ दोनों अपन देखे नहीं थे सीमांकन को, लेकिन वो वो लोग जो आए तो वो बराबर जो लगा हुआ था, एक पत्थर का बना हुआ था सीमांकन के, जो सीमांकन होता है वहाँ जो लगाते मुनारा टाइप का पत्थर, उस जगह पे बराबर जाके वहाँ पे देखे। जबकि हम लोग आए दिन हम लोग आना जाना करते हैं लेकिन किसी को दिखा नहीं। लेकिन ये देवी देवता के के माध्यम से वो जगह जब दिखा उनके माध्यम से, तो ये जो विवाद का जो स्थिति है ना वो फिर सुलझ गया, सबको मानना पड़ा, क्योंकि आराध्य देव है, सब उनका तो मानते ही हैं, वो भी जो भी करते हैं, जो भी उनके द्वारा सुनवाई या जो भी संकेत मिलता है तो आधार मान लेते हैं और उसको मानने के बाद में उसी के अनुसार ही काम करते हैं। ये आदिवासी परंपरा में चलते भी आ रहा है। लेकिन अचंभा वही लगा, जबकि नया जनरेशन है, जो पुराने लोग तो अभी है भी नहीं, और उसको जब मैं देखा बड़ा अचंभा लगा ऐसा दृश्य को देखकर, और थोड़ा सा एक विश्वास भी जगने लग गया कि हम लोग ऐसा मानते नहीं थे, लोग बोलते थे कि ये अंधविश्वास है, लेकिन अब जब हम लोग खुद प्रत्यक्ष अब देख रहे हैं तो एक विश्वास भी जगा और ये परंपरा सदियों चलते आ रहा है, अभी भी इस क्षेत्र में इसको मान रहे हैं।
यहाँ आदिवासियों के वरिष्ठ जनों ने बताया कि हम बीजापुर में 50 से 60 वर्ष हो गए रहते हुए, लेकिन हमें आज तक नहीं पता था कि ये पत्थर किसने गाड़ा, कब गाड़ा और इन पत्थरों को हमने देखा भी नहीं था। लेकिन ये घटना जब हमने देखा, आदिवासियों के शरीर में जब देवताओं की आत्माओं ने प्रवेश किया और आदिवासियों ने जब हूबहू उसी पत्थर पर लेकर गए जहां पर पहले से ये डिसाइड हो चुका था कि तुमनार की सीमा सरहद क्या है और बीजापुर की सरहद सीमा क्या है, तो इस तरह से देवी देवताओं ने आदिवासियों के साथ न्याय किया और उनके जमीन विवाद का निपटारा सुलझाया। तो इसी तरह जब भी आदिवासियों के ऊपर कोई विपत्ति आती है या कोई उनके साथ विवाद होता है तो इन विवादों का निपटारा कोई जज या कोई न्यायाधीश नहीं करता, इनका न्याय करते हैं तो आदिवासियों के देवी देवता। बस्तर के और कौन से देवी देवताओं के बारे में आप कहानी जानना चाहते हैं या आपके आसपास भी ऐसी कोई रोचक कहानी है तो हमें नीचे कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स करके बताइए, जिससे कि हम उन कहानियों को भी अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को दिखा सकें। ऐसे ही बस्तर के संस्कृति, परंपरा और रहन-सहन और हमारे ज़मीनी रिपोर्टों को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।